हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं हेर लूपन टूपन कि और घर ये रहूम होज लूपन टूपन इपकन दियक थे गाहित के लुपन पेन दियक घही हा हुन तेरी हमत कैसे उच्पे आट उखा लेगी तो हमें जो मर्दी बोलेगी और हम जवाब नहीं देगे क्या कैसे उच्पे जे तो हमें खार, हमें जेरी हमें लेगी तो हमें, इवाब नहीं तो हमें भेगी तो हमें तो हमें जेखे क्या जहीं खाइए रसकार भूण शेखे अरे गुस्षे में चेली गई है ना इसलिए मोबाल आप करके रखा होगा जैसे दिमाग शांत हो जाए का लोट आएगी अरे बल्राब जी बच्चा लोगों का एक तरीका होता है गुस्षा दिखाने का यह जाकर बैट जाते है और मावक्त इंसिल में आके तिल मिलाते रहते है वैसे यह गुस्षा 24 गंटे जादा नहीं टिकता आ जाएगी लेकिन साब मेरी नीलम कल शाम लगवक छे बजे घर से निकली है बोली मौसी घर जा रहे हैं उसकी मौसी रादेपूर में रहती मुश्कित से दो घंटे का रास्ता होगा वहां पहुची नहीं पता नहीं राद बर कहा रही होगी फोन भी बद है उसका पर शाम छे बजे गई है ना आता 24 घंटा तो दो आज शाम छे के पहले आ जाएगी वह उस्ता थुक देगी साब परसो दस तारी को मेरी बेटी नीलम गार से निकले थी गुस्से में कुछ बोलकर निकली थी और राध्यपुर आने वाले थी मौसा उसका लेकिन मेरे घर आई नहीं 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 बिट्या और उसका फोन भी बंद है और आप लोग अब दो दिन बाद आयो था ले अरे नहीं साब कल सुबर से यहीं डेर डाले हुए लेकिन कोई हमारी ठ कि का फोन बंद है तो उसके रिकॉर्ड इंगल वा सकते हैं वैसी हमारे देपार्टमेंट कम बद्राम नहीं इस बाद के लिए क्यां काम नहीं करते हैं तर नंबर युफ कोल्ट इस कालदी स्विच्ट ओफ प्लीस ट्राइगें लेटर थैंक यू सर ट्रिपल फोर एट सेवन सिक्स टू त्री वा इस नंबर के कॉल रिकॉर्स और लोकेशन चाहिए एक किस साल की लड़की है नीलम बिस्ते नाम है पर्सों से गायब है साइस नंबर की डीटेल्स और जल्दी मिल जाती तो अच्छा होता पहले भी कभी ऐसे नीलम घर छोड़कर गई है कुस्से में और आपके घर जाकर रुकी है राजंदर जी नहीं कभी नहीं क्या करती है नीलम कॉलेज में परती है वास्टेर के बाद नीलम दीदी ने कॉल किस बद पर वाता जैता है सर वो पैसो को लेके नहा कुछ जमा आमाँ मेरे बखसे से दो सोरोपे लिये हैं क्या? नहीं, और तुझे पता है ना, तुझे बिना पूछे तेरे बखसे को हाथ भी नहीं लगाते हम बाबा भी बिना पूछे नहीं लेंगे, तो फिर काँ गे मेरे दो सोरोपे? रखे होंगे कही देख ठीक से नहीं अम्मा, वहीं बखसे में रखिए जेतन, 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 मेरे बखसे से दोसर रुपे लिये हैं। हम कहे लेगे, कोई काम दंदा निये क्या। तुन नज्जरे की चुरा रहा हैं यहां देख। इससे पहले भी बीस-पचासो पर निकालता रहा है थ। यह माझ सोच की मुझे मालूम नहीं पड़ता था ओ दीदी, घमाने लगी हो ना तो इतना इतरान की जवरत निया। चप, दीदे से जवाब दे, दोसर रुपे लिये या नहीं लिये? कौन सा दो हजार रुपे लिये? मतलब लिये दोसर रुपे? हाँ, क्यों? को अब मुझे से बिना पूछे? हम पूछते, तो तु देती क्या? क्यों लिये? बोल! अरे दोस्तों को छोले बटूरे की पार्टी दे री थी हमें चल, रास्ता छोड़ अभी नीलम अब जाने भी दे बिटा क्यों जाने दूं अम्मा? इसकी पढ़ाई के लिए मैंने अपनी पढ़ाई चोड़ दी और तुझे पता भी है? वो पैसे हम क्यों जोड़ रहे हैं? दोस्तों रुपे के लिए थी नौटन की करनी जरूरी है दोस्तों को छोले बटूरे किलाना जरूरी था आज घर पे चोरी किये, कल भाहर जाके डाका डालेगा और फिर भी बोलेगा कोई आस्मानी तूट पड़ा है चेतर तेरे युमात क्या क्यों मुझ पे हाथ उचाने के? चेतर उजे जो जी में आएगा, हम तो कहेगी और अम जवाब भी देगे क्या? 200 रुपे के लिए 2 लाग का एग्जाम लगा रही हमका चेतर अम्मा, समझा दो इसको चार पैसे क्या कमा लेती है, सबके सर पे चड़के ना बैटे चेतर, जा यहां से नीलम, अम्मा मत रोग मुझे उसना घपड मार रहा है मुझे तो तुने भी उससे चोर कहा ना, आप जाने दे घर पे पैसे चुराए उसने, क्यूरा तो उस चोर में उसे बस भी कर, तेरी बाबा से कहकर तेरी 200 रुपे लोटा देंगे और इस महने मेरे हाथ में 200 रुपे कम देना, बस अम्मा, तु हमेशे चेतन की तरफदारी करती है, और सही नहीं है यह निलम, अब बहस मत कर, जवान लड़का है उसे इसे चोर नहीं कहते अब माथा थंडा कर, और चाई पी ले चाथ मुझे नहीं पीनी कोई चाई है, निलम, निलम बेटा पीटा, तु काम से धक्यारी आई है, बेकार में ही तेरा बमारा चड़ गया मैं घर चोड़के जा रही हूँ, तु जब देखो चेतन की तरफदारी करती रहती है, मुझे नहीं रहना यहापे क्या बेच में आए चाई की धिए और कहां जाईगी तू, पता नहीं पर यह नहीं रहना मुझी टीटा, रहे हो जो ही अर यहां चाई मापिस नहीं किरतेरती हूं अब सम souvenir है यह अगे अगे ज। आई आगे आया करता पस्ता हो एलम रुग निलम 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 रुग जा निलम बेटा जा कि माफिव दीदी से हमें चोर बोली चोरी नहीं कि हमने अरे अपना घर ए ले लिये पैसे बस अम धी लुब में घर चोड़कर चलिए जाएगी कि आसा मैंने सोच नहीं था सब, इनकी बेटी है अर्चना, उसे नेलम की अच्छी बनती है तो कभी-कभी मिलने चली जाती है इनके घर, रुकी भी हमा, हम तो रात पर इंतजार करते रहें सर, लेकिन वो आई ही नहीं, शेरगन से रादेपुर कैसे जाती थी, अच्से, जी हां साब, हमें अर् काफी करीव हो तुम दोनों? जी मैडम, कुछ पता है, जा कहा सकती है? कहीं नहीं मैडम, वो बिना बोले गुस्ते में तो कहीं जाई नहीं सकती है, और गुच भी हो जाए, वो अपना फोन कभी बन नहीं रखती है, अमारी बेटी को अच्छे से जानते हैं हम, हां उसे कु मधु और कंचन, हम उनके घर भी हो आई सर, लेकिन दिदिवापर भी नहीं थी, कहीं और जा सकती है, निलम? साब, रुमाल जितना बड़ा है शेरगंग, हर कोई हर किसी को जानता है, दरजेनों लोगों ने निलम को बैक लेकर निकलते हुए देखा था, लेकिन निलम के दिमाग में क्या चल रहा था, ये कोई कैसे पता करता, समने सोचा हो का यहीं कहीं जा रही होगी, और बस टन से साब, दो बसे हैं, जो शेरगंग से राधेपूर के ले जाती है, पतना साइड में ने दोनों बसों में बंदों से पता किया, किसी ने भी निलम को नहीं देखा, और सकता है बसे ना गई हो गरो, हाईवे से लिफ्ट मांगियो किसी से, या फिर पहले से ही तय होगा हाईव मैं, मिल्कुल नी मांथ्वा, कि नीलम जैसी लड़की गुसे में घर छोड़े की, और फिर वापस ही लोटे ही, आप ये नीलम और उसके परिवार को कितनी अच्छी तरह से जानते रामलाल जी, नीलम जैसी महनती लड़की तो मैंने अज तक देखी ही नहीं, और ये गुरू से अपने बाप से मिला है, बलराम, वो भी बहुत मैनती आदमी है, बरसो से फैक्करी में लोडर का काम करता आया है, नीलम जैसी नीलम पिछले दो साल से काम कर रही है, जी मेडम, बच्ची ने पढ़ाई छोड़ी घर में हाथ बटाने के लिए, मेरे पास आई, तो मैंने तुरंत उसे काम पर रख ल लोगों को लगता है, कि कोई लड़का वड़ा का मिलने आता था, तो भूल जाये, ऐसा कुछ भी नहीं था, रामला जी घर का कोई मसला, आप से कभी कुछ का नीलम ने, जी नहीं मेडम, अगर घर का कोई इतना वड़ा मसला होता, तो परोसियों को जरूर पता चलते, और महीने के 500-600 बचा लेती थी वो, अब तक 4-5,000 हुए होंगे, रश्मी जी, आपने बताया गुस्से में ने चेतन से का कि, तुझे पता है ना मैं किसली पैसे जोड रहे हैं, और तुझे पता भी है, वो पैसे हम क्यो जोड रहे हैं, नीलम किसली पैसे जोड रहे थी, घर म जरी हैसियत नहीं है, उसे और चेतन को गॉलजे पढ़ाने के लिए तो चपचाब उसने काम करना शुरू कर दी, क्या कोई और भी वज़े है, जिस वज़े से नीलम को गुस्सा आया और वो घर जोड कर चली गई, नहीं चेतन, हमने नीलम को घर जाते हुग नहीं देखा राकिछ भईया, हमने को इतना भी बड़ा जुरू नहीं कर दिया, कि दीदी घर चोड़ के चली जाए, हमें नहीं लगता कि सिर्फ तुमारे हाथ उठाने के वैसे वह घर चोड़ के गई है, हमें लगता उसकी शादी को लेकर कोई बात रही हो, लेकिन अगर ऐसा कुछ हो लेकिन हम तो माबाप है, हमें तो सोचना ही पड़ेगा उसकी शादी के लिए, बाबा, अभी नाई सोचो तो बैतर है, एजा कैसे ना सोचें, एक तो किसकी हो गई है, उपर से कमाने लगी है, कल को यह ना कहे है, कि पैसो के लालाच में तुरी शादी नहीं करा रहे है, औ मैं कौन सा मनागरी हूँ, क्यों, दूसरा कमरा बनवाने के बाद यही पर जमे रहने का प्लान है, हाँ, मैं शादी ही नहीं कर तो यही रहूंगी ना, मतलब वो पूरा एक कमरा सिफ तेरे अकेले का, हाँ पई, क्यों कि लड़का है, जिसे नीलम पसंद करती है, जिसकी व किता नीलम की कॉलिज फ्रेंट, मधवर कंचल, इन दोनों से भी बात करो, हो सकता है कोई बाइफरेंड बाला माम लाओ, से नीलम के मौसेगी बिटी अर्चना, वो काफी क्लोज है नीलम के, उसे नीप बॉइफिन का जिक्र नहीं किया, अर्चना करीब जरूर है वर है तो अर्चना, वो खुद आयते सामने से, कहा है कि गवर्मेंट सर्विस में कोई जड़का हो तो बता लाइब नीलम में तुमसे कभी कुछ ऐसा कहा क्या, कि मेरे लिए लड़के वड़के ना देफो, कोई और है, हमारे नीलम के बीच में ऐसी बाते नहीं होती थी, दर असल ए अगर कोई लड़का होता, तो सबसे पहले घर पर बताती, भागती बागती नहीं, अगर कोई होता भी, तो रिष्टा इतना छुपा हुगा कैसे रह सकता? कोई था मधू, कंचन? मेरे असाब से, नहीं नीलम ने हमें कभी कुछ बताया है नहीं मैडम तो स्कूल से लेकर कॉलेज तक तुम तीनों साथ में थी, नीलम ने कभी कुछ ना बताया, लेकिन तुम दोनों ने कभी तो कुछ तो महसूस किया होगा? वही तो माडम, कभी कुछ महसूस नहीं हुआ, मतलब नहीं था और हमें कुछ डाउट होता, तुम सीधा उसी से पूछ लेते, लेकिन ऐसा कुछ था ही नहीं दरसल माडम, हम दोनों भी यही सोच रही थी, नीलम इतनी गयर जिम्मिदार हो ही नहीं सकती कि वो खुद कहीं चली जाए, या किसी के साथ भाग जाए, उसे अपने घर वालों की बहुत फिक्र है चलो, एकदम सेकेट वाला अफेर वाफेर हुआ भी होगा, किसी को भी ना बताने वाला टाइप का फिर भी एक टाइम पर वो अपने माबाब को तो ज़रूर बताती, बहाग जाना उसका स्टाइल ही नहीं है मैडम चर्ट, नीलम के फोने कोट से तो कुछ भी नहीं मिला है, अपने फादर और बोस रामलाल के लाबा, यूससे इच लगबग ना की बराबर है लास फोन लोकेशन दस्तारी की शाम को, शेर गंच हाईवे है, उन हाईवे के पास स्टाइवे, जी हाँ सर, शाम को सबसाथ साथ बजे, अगर नीलम अपनी मौसी के खर जा रही थी, तो अपना फोन स्टाइवे क्यों करती, शाफ पर पहले से ब्लैंड था, कि फोन पोन sözच उफ कर करके कहीं भाग जाना एंगा, या सबर्दस्ति उसका फोन स्टार्फ कर वाई अगर उसका फोन जवर्दस्ति सुच एप कर वाए गया होगा सर, तो मतलब मतलब शायद इलम को डिजंए ठाला है। कि नहीं साब उस लड़की उगाए वोने हमारे कोई हाथ नहीं साब अध्यों कि साम कुछ वामनों सुना है भी नहीं सो बच्चों के किसम खाके के नहीं साब दस अप्रेल को मैं सिर्कान में था ही नहीं अब तुम दोनों कान खोड़ के सोना आज 14 पेल है चार देन हुआ है बता करो लड़की कहां पर है नहीं तो तुम दोनों लापता हो जाओगे हमेशा के लिए 21 साल की लड़की है फोटो पावट कर दिया मैंने आपको जरा आप अनाइडेंटिफाइड बॉड़िस के रिपोर्ट में चेक किजी दस एपरिल की शाम को गाया भूजी नीलम 11 तारिक से लावारिश राशों की जोज़र रिपोर्ट है आपके पास मुझे तुरन भीज दिए हर एक हिस्टी सिटर की एक मुव्मेंट को चेक करना है यह उन हिस्टी सिटर की लिस्ट है जिन पर रेप और अटेम्ट तो रेप के चार्ज लगे हुए मुन्ना यह मडर और अटेम्ट तु मडर वाले हिस्टी सिटर की लिस्ट है इन में से कोई भी जरासा भी आनाकानी करे कुछ बोलने में तो थाने में हाजरी लगाने को बोल देना आप कह रहें के नीलम दीदी के साथ कुछ गलत हुआ है पांच दिन हो गए है इस बात की पूरी संभावना है कि किसी क्रिम्रल ने ने नीलम के अकेले होने का फायदा उठाया लेकिन वो कोई जान पैचान वाला ही होना चाहिए अगर ऐसा कुछ हुआ है तो क्योंकि हाईवे पर किसी ने कोई चीखना चलाना तो सुना नहीं है लेकिन ऐसा कोई क्यों करेगा हमारी नीलम ने तो आज तक किसी का कुछ बिगाड़ा ही नहीं पता नहीं इस नालाइक ने उस पर हाथ चूटा है शेर गंज में कोई ऐसा है जिसने कभी नीलम को छेड़ सर्फ पूरे गया डेस्टिक में कहीं भी लावारिस लाश नहीं मिले है जो नीलम से मैच करती हूँ तो अफिर ये लड़की गई कहा इस ट्रीशीटर्स की अर्सों बाद इतनी पढ़ाई किया सर्फ अगर कुछ होता तो कोई ना कोई बग देता लड़की ट्रैफिक हुई हो इस इलागे में ट्रैफिकिंग माफिया के किसी बंदे ने स्पॉट किया हो कि लड़की अपी लि वोरूट उसमें भी सुंसान नहीं है कई सारे मकान है उस रास्ते बाद सर अगर वो चिल्ला थी तो कम से कम 30-40 लोग इखटा हो जाते तुरंत तो चिल्लाना रूलाउट करते हैं मतलब जबरदस्ती उठाकर ले जाने वाले मामले को रूलाउट करते हैं हाईवे पर फोन स भाई के हाथ उठाने से तो सुसाइड का एंगल बन सकता है सुसाइड क्या होता तो यड़की की बॉड़ी तो मिलती उसका बैट तो मिलता क्या वो हमें छोड़की गई है इसे थपड को लेकर बता देते तो चार थपड मारते हैं चेतिन को नहीं रश्मी बात कुछ और है किसी लड़की के साथ भाग तो नहीं गई नीलम ये गुस्सा उसकी भागने की इरादे को और हवा दे गया हो कोई ललका था क्या नीलम ने तुम्हें कुछ बताया कभी कैसी बात कर रहे आप आप से कोई बात छिपाई है कभी शयद कोई औ बढ़ap के चीज़ और चुपा रहा है सब कुछ जानकर कौन पहा नियुक मुझे क्यों लग रहा है है esos आट अज अज़ूर कुछ जानती है जो चुपा रहे है पर कह तो रही हो कर ने ने मुझे कुछ नहीं बोला आप लोग मेरा यकीन क्यों नहीं कर रहे हैं देखो हमें लग रहा है तुम हमें ते कुछ उपा रही है बिटा देख बिटा बाब ने पता चला कि तुम्हें कुछ मालूम है तो बहुत बुरा लगेगा हमें रश्मी दीदी और बलराम जीजाची को मुझ दिखाने लाइक भी नहीं रहेंगे मैं सच कह रही हूँ मुझे कुछ नहीं मालूम है और आप लोग एक बात समझ लो नीलम दीदी कब आती है हमारे गर शनिवार यार अविवार को क्योंकि उसे एक ही दिन छुट्टी होती है और 10 एप्रिल को तो सोमवार था तो अगले दिन उसे काम पढ़ नहीं जाना था क्या तो वो यह कहकर कैसे निकले कि वो हमारे गर आ रही है मुझे तो इसी बात में जूट नजर आ रहा है तो कहना क Success यह कि वो यशा कहकर निकल ली ने चकती कि वो हमारे गर आ रही है क्योंकि वो कभी ऐसा कटी ही नहीं है रश्मिदी जी ने तो हम से यही कहा ये बग्वान कहीं तो ये तो नहीं कहना चाहरी है कि रश्मिदीदी हमसे जूट कह रही है सब मैंने डाइवर्स लगा दिये अगर सुसाइड होता तो साथ दी में बॉड़ी फूलकर ऊपर आ गई होती कहीं आके बहतो नहीं कही है सब नदी से लगर जितने भी गाउं है मैंने सभी के थानों को अलर्ट कर दिया था कहीं सभी किसी बॉड़ी के मिलने के कोई ख़बर नहीं आई अभी था मैं सोच रही थी कि नीलम के बार में हमी जो भी सुनने में आया है काफी मजबूत केस्म की लड़की लगती है क्यों नहीं मिली है कोई भी नीलम बिष्टी के पॉस्टर्स हमने शेर गंज रादेपूर और आज पास के सारे अलाकों में लगवाए नीलम को गायब हुए अब दस दिन हो चुके थे और अजीब बात थी कि हमें रिस्पॉन्स लगभग ना के बराबर मिला पर एक मसला था एक किस्सा कहिए जो अब भी हमारे सामने नहीं आया था यह अतीत में हुई एक घटना थी मैंने गेट पे लक्षमन को देखा तब जाके मुझे याद आया तो पुलीस को बोले या रतना मैम को तुम दोनों को लगता है हरी शंकर नहीं कुछ किया होगा रतना माड़म हमें जैसे ही कुछ याद आया तो हमने सुछा आपको बता दे हमें यह बात पुलीस को बता देनी चाहिए वो पुलीस वाली मैडम थी ना बार बार पूछ रही थी क्या कॉलेज में कुछ ऐसा हुआ था जिसकी वज़े से किसी ने कुछ किया हो कॉलेज में सिक्योर्टी गार था ये सर हरी शंकर गुपता दो साल पहले की बात है हुआ क्या था नीलम ने हरी शंकर के खिलाफ शिकायत की थी क्या है जब देखो तब घूरता रहता है आपको थोड़ी घूर रहता अंदी नहीं हूं मैं हर रोज देखती हूं आंके फाड़ फाड़ गे देखता रहता है पुआ किया है तुझे मुझे कुछ नहीं हुआ आप गलत मतलब निकाल रहे हैं आच्छा तो तु यह संजा क्या निकालू निकालू तु लड़की गलत संजीए तु मैंने किसी को नहीं छड़ा हूं चुप रहो तुम है सिक्योरिटी के लिए रखा है ताके तुम स्टूड़ेंट्स की हिफाजद करो और तुम हों के उन इको छेरते हो अंजी मैं को गलत नजर से नहीं देख रहा तो तहीं रेप, वेप, मडर वडर कुछ कर दिया तो हमारा कोलिज तो बदनाम हो जाएगा ना अरे गुरू खुसुर खुसुर तो हो ही रही है दुबजी आखे निलम का पुरा परिवार जोट क्यों बोलेगा ये तो बल्राम भाईया रश्मी भावी और चेतनी बता सकते हैं लेकिन गावालों को क्या लग रहा है अरे यही कि अगर मोसी के घड़ जाने के लिए निकली ह अरे गुरू हम लोगों के मुह में पान डालते हैं तुम हमारे मुह में मुह में शड़ जितनी उर्ती खबरती सब बता तो दी मधू कंचन नुकरी से निकाले जाने के बाद क्या कभी हरी शंकर ने निलम को कोई धंकी वंकी दी थी धंकी दी किने ये नही मालू मैडम पर इस तो पाद की तो अड़े उसने कोई था किति इम क्या बात की थी किया पीछा करने लगा था कुछ न नहीं है तो फ thrive मैम को कंप्लेंड करने से पहले भी इंगो टान पीछा करता था किसंवडरे तो लिय उसने कोई धंकी वंकी दी क्या है नहीं तो फिर अब क्या है अपने गलत किया मेडम हाँ गलत किया कॉलेज में नहीं पुलिस में तुम्हारी शिकाया दर्ज करनी चाहिए थी और अब इभी देर नहीं हो यह जा सकती हूं पुलिस्टेशन अब करोगे तो क्या फरक पड़ेगा सजा तो मुझे मिल चुकी कोई भी काम नहीं मेरा नाम खराब नाम नहीं तेरी नजरे खराब है उसी का फाल ही अब मेरा पीछा करना चोड़ दियो और चला जाए आसे और अब भी पुलिस थाने चली जाओंगी उसके बाद निलम ने कभी हरिशंकर की बात नहीं की लेकिन तुम दोनों ने ये पीछा करने वाली बात हम से क्यों चुपाई हमें लगा कुछ सीरेस मसला होता तो वो खुद-बुद कम्पलेन करती आपके पास लेकिन उसने कभी की नहीं तो हमने भी नहीं की Sir, ये रहे हर शंकर कुपता के सारे डेटियल्स, फोन नंबर, अड्रेस, सब कुछ. फोन नंबर, अड्रेस, ये सब दो साल पराने हैं? Sir, हमारे रेकॉर्ड में तु यही है. The number you have called is currently out of coverage area. Please try again later. Thank you. Phone तो आप अड्रेस है. अड्रेस चेकरते हैं. सुन. हम क्या ते रहे? लक्ष्मन, लक्ष्मन केवट साथ. हरिशंकर गुपता को जानते हैं, दो साल पर ले हैं सिक्योर्टी में था? नहीं साब, नहीं जानता. किसी नीलंबिस्ती को जानते हैं? सुना है मेडम, वो इस्टूडेंट बात करते रहते हैं. लड़की गया भै करके. दीदी ने हमें चोर कहा. हमारा हाथ उड़ गया और अब गुसे में भाहर जाके बैढ़ गए. तो जब तुमारी दीदी घर छोड़ कर चली गई, तो उसने घर के बार तुमसे कुछ बोला था? नहीं सर, दीदी बहुत गुसे में थी. अमा ने हमसे कहा कि जाके माफी मांग लो. लेकिन हम अपने एगों में थे, हमने माफी नहीं मांगी सर. लेकिन हमें थोड़ी पता था कि दीदी लोटने नहीं वाली. चेतन जब तुमारी दीदी घर के अंदर बैकपैक कर रही थी, तो तुमारी मा और उसके बीच जो बाची थो रही थी, वो नहीं सुने तुम्हें? नहीं सर, हम तो बाहर बैठे थे ना, और अंदर वो चिला तो नहीं रहे थे. तो जब तुमारी दीदी ने कहा कि वो तुमारी मौसी के यां जा रही है, रादेपूर, उस वक्त तुम घर के बाहर बैठे थे, तुम्हारे बाबा घर नहीं लोटे थे, तो मतलब, ये बास सिर्फ तुम्हारे मा ने सोनी है. जी सर, आप ऐसा कह सकते. तुम्हारे बाबा ने कफ़ून किया था, रादेपूर, ये जानने के लिए कि, क्या नीलम भापर रही है? जब वो शाम को घर लोटे थे, काम से. कितने बजे थे? साथ सवा, साथ क्या सपास? महादेवी, क्या नीलम ने तुम्हे फोन किया? अभी तक नहीं आया, जीजाजी. ना मुझे ना अर्चना को. क्यों क्यों आप लोग बता क्यों ने रहे हैं, क्या आकर माजरा क्या है? अब क्या बता हैं? यहां चेतन के साथ उसका जगडा हो गया, तो गुस्से में निकल गई छे सवाचे के करीव यहां से. यह कहके कि मौसी घर जा रही है. यह राम, ऐसा क्या जगडा हो गया, जीजाजी? और इतनी शाम को अखेली कहां चेले गई लड़की? राम जाने महादेवी इस निलम को इतना गुस्सा क्यों आता है? और पगली ने फोन भी बंद कर रखा है. साड़े शेकी भी बस लियोगी यासे दीदी ने, तो साड़े आठ से पहले थोड़ी ना पहुचेगी राधेपुर. तो चुपकर! बड़ी बहनता हाथ उटाता है बिश्रम. तुन्हें उसके पैसे की उचरा है बक्से से? अब आप भी हमें ही डाटेंगे. दोस्तों रुपे क्या ले लिए दोस्तों को पाटी देने? सबने गुनेगार मान दिया है हमें. साड़े आट बजे जब मौसी को फोन किया तो दीदी तबी भी भानी पहुची थी. और तब भी दीदी का फोन बन दी था. अच्छा चेतन क्या लगता है तुम्हें? ये जगड़ा, ये थपड़, ये सिर्फ एक बहाना था. हो सकता है घर छोड़ने का असली कारण कुछ और ही हो? मतलब सर? मतलब ये मौसी के या जाने वाली बात क्या जोटी है? लेकिन सर हमारी अम्मा जोट क्यों बोलेगी? अर्चना ने हमसे कहा कि वो शनिवार या रभीवार को ही वहाँ आती थी. या किसी चुटी के दिन, वो अपने काम पर एक दिन के लिए भी एपसाड नहीं रहती थी और नहीं लेट होती थी. और उस अगुस्ता चाहें जतना भी आया हो. चेतन, कुछ जानते हो तूम. कुछ नहीं, क्या जानते हूम? जिस दिन उसे कॉले से निकाला गया, उसके एक हफते बाद ही हरी शंकर नहीं एडरेश चोड़ दिया, दो साल पहले. वहाँ से काहाँ चला गया? कुई लीड? अगर आप चाहें तो मैं उन लोगों से कॉंटेक्ट कर सकता हूं, जो हरी शंकर के टेस्में हो सकते हैं. तुम उसके टेच में नहीं हो? उस कॉलेज बाले मामले के बाद मैंने उसे कभी भी काम पर नहीं बहिजा और नहीं कोई बात हुई. हमें उसका लेटेस फोन नबर चाहिए दिनेश. हमेशा है कि निलम विष्टे के साथ उसी ने कुछ किया है. मैं बंदों से बात करता हूं. और जो भी जानकारी मिलती है, मैं तुरंट आपको दूँगा. Sir, टाइमिंग खटक रही है. बदले की कोई टाइमिंग नहीं होती है किता. हमने कई cases में देखा है, लोग बाग 20-20 साल के बाद भी बदला लेते हैं. Sir, मैं दस हेपरिल के शाम की टाइमिंग की बात कर रही है. निलम जगडा करने के बाद घर से गुस्ते से निकलती है. अब फिर उसी दिन उसी शाम को चुन-चुन के उसे कौन मिलता है? भरी शंकर गुपता. तूमच इक्तिफाक, Sir? जरूर है. पर एक से जादे इत्तिफाक होते तो हम दोबारा सू सकते हैं. एक का गुस्सा, एक का बदला, आपस में टक्रा जाना. शेबी तो इत्तफाक हो सबता है. बच Sir? पर एक से चलो, तो इसा नहीं हुआ है. तो पर इसे अमारा सवाल तो चेंज नहीं हो जाते है. कि नीलम विष्टी कहा है? जा हुआ है उसके साथ? Sir, सेतने जैसा बताया, बल्राम के फोन रिकॉर्ड्स के मताबिक, सेम उसी तैम पर उसने कॉल किया था महादीवी को. जादातर ऐसे गैसे में पैरेंट्स और फ्रेंड्स कुछ बताया ना बताया, और उसके बारे में हमें अंदेशा तो मिल ही गया होता. जाना लगबग असम्दी, तो फिर निलम गई कहा, वा क्या उसके साथ? यही बात तो हम पुछरें साथ, क्या हम अपनी बेटी की शकल देख पाएंगे कभी? देखे, इस वक्त हमारे हाथ में सिर्फ हरिशंकर गुपता का सुराग, जो भी तक में मिला नहीं है. हम पुछरें हमारी बेटी कर भी मिलेगी, सही सलामत घर लोटेगी? इस वक्त हमारे लिए कुछ भी कहना हम उसके लिए, हम इस सब भावना गो भी टटोल रहे हैं कि क्या निलम खुछ से यहां से बहुत दूर चली गही है, पर सवाल यह है कि क्या निलम ऐसी है? इतना गुस्ता भरा था उसके अंतर? एक भाई को अपनी बहन पर हाथ उठाने का पच्तावा था, इस जगड़े की वज़े से उसकी बहन गुस्से में घर छोड़कर जो चली गई थी, एक बाप अपनी गुमशुदा बेटी के बारे में कोई खबर सुनने के लिए तरस गया था, एक ऐसा दिन नहीं गुजरा जब बलराम थाने ना आया हो और अपनी बेटी के बारे में पूछा ना हो, पर उसे देने के लिए हमारे पास कोई जवाब नहीं हो, कि उसकी बेटी कहा हो सकती है, क्या हुआ होगा उसके साथ? इस वक तक हम हरी शंकर गुपता को नहीं ढून पाये थे, इस केस में हमारे पास एक ही संदिग्द था, वही मुख्य संदिग्द था और वो था हरी शंकर गुपता, दिन हफते बने, हफते महीं में, फिर भी नीलम विष्टी केस एक इंच आगे नहीं बढ़ रहा था, 10 अपरेल की शाम को क्या हुआ था, इसके बारे में खबर का एक कत्रा सामने नहीं आ रहा था, नीलम को गुस्से में घर छोड़े, अब 11 महिने बीच चुके थे, और एक फॉन कॉल आया, हलो, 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 अरे कौन है भाई कुस तो बोलो, वो हवाज मेरी नीलम कीती साहब, क्या बोली, ज्यादा तो कुछ नहीं बोली, बस एक नाम लिया राकेश जागा, बोली इस सब के बीचे राकेश, किस सब के पीचे बलराम जी, यह तो नहीं पता, मेरी बच्ची रो रही थी और कह रही थी के, अरे कुछ तो बोलो, कौन है ती राद गए, अलो बापा, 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 नीलम, नीलम, नीलम बिटा, कहा है तो, बापा मुझे बचा ले, मुझे बचा ले, अरे मेरी बैच्ची यह तो पता तू है कहाँ बापा मुझे नहीं पता मैं काओ यह सब राखिश भाया ने किया है बापा मुझे बचा एसा लग रहा था कि डर डर के छुपके बात कर रही थी कहीं से सर यह नंबर ट्रिपिर फू नाइन रोट से कॉल आया था वह भी सुछ टॉफ है लोगेशन डेटियल और रेकॉर बेजने के लिए के लिए के लिए साब अब तो आपको पता चल गया ना के लड़की जिल्दा है आप ही कुछ कर सकते हो बचा लो उसको हां सर और उस शाम को इदी बहुत ज्यादा गुस्से में निकली ती घर से और रास्ते में उस राकेश के बच्चे नहीं पासा होगा दीदी को मैंने मैंने आरा किश तू ने उसने तेरे नहीं लिया सर पगला गया है बल्रामजी हम शेर गंज में यहापना काम कर रहे हैं बल्ला हम एसी घिनोन उसने इन बद करता है और फून पर रोते हुए कहते है कि राकेश ने उसे घ। रसा है लग है लेख नहीं कहाध 10 से रख अशाम को तूम नेलम से मिले थे राकेश ? मिला होता तू बताता नहीं मैं .... और मिला होता तो कहां लिए जाता मैंसे अपनी बतनी वनाटा के पास ? वो कुछ नहीं बोलती हुझ ही कहा से फोन किया था झाले झाल नब यह से प्र Juda Q ! पर उसने ये ज़रूर बताया कि तूने उसे फसाया है सर फसाया तो आपको जा रहा है हमें तो लगता है बलराम ने कुछ किया अपनी बेटी के साथ और ग्यारा महीने बाद किसी फोन कॉल का नाम लेके हमें आगे कर रहा है सर हमें तो लगता कोई फोन कॉल आया ही नहीं बता किया हमने वो नाय था अरे सर फसाया तो हमें जा रहा है ऐसे ग्यारा महीने बाद कोई नाम लेता है क्या? एजंदर कल चलना है मेरी साथ मा के लिए निजा सकता लेकिल जाना कहा है बल रहा हूं? इलहाबद क्यों? उसने मेरास्ते में बता दूँगा तो है चलोगे ना तुम मेरे साथ? एक मेरे साथ एक मेरे पल रहा हूं यह पांच दिन पहले जो फोन आया था क्या वो सचमेली नम का था? उसने सचमेराकेजा का नम लिया था प्रूइब नम लगा हूं जसने सचमेराकेजाद का था नम लगा हूं कि एड़ा इंड etes उल एंड लाक कि दोना रास्ते में है काकजार दस मुएट में आ जाएंगे तुम्हारे बाबा और मोसा दो दन के लिए कहा गे थे चितर बता ही नहीं रहे सब लेकिन कुछ तो है और हमें इसा लगता है कि बाबा जानते है कि नीलम दीदी के साथ क्या हुआ है तुम्हारे बाबा किसी तरह शामिल हो सकते हैं नीलम के गायब होने में नहीं सर हमें नहीं लगता लेकिन बाबा जब से लोटे ना तब से बहुत खामोश है सर कुछ तो है जो हो जानते पर तुम्हारे बाबा और मोसा कहां गए थे घर पर कुछ तो बता कर गए होंगे नहीं सर नहीं बता ना हमें बता और ना मा को इसे अच्छानक कहां जा रहे हैं आप नहीं बता सकते रह्षम जाना है कुछ है निलम दीदी की कोई ख़बर है ना तू हाथ उठाता ना ये आफटाती बहुत पच्ट आ रहा हूँ बाबा आप पता ही हैं तो कहा जा रहे हैं बाबा अर्चना के बाबा ने कुछ नहीं बताया हमें बस इतना बोले बलराम जीजा जी के साथ जा रहा हूँ अर्चना मौसा जी तुमको कुछ बोले थे क्या नहीं चेतन जब अम्मा को कुछ नहीं बताया तो हमें क्यों बताएंगे बहुत डर लग रहा है हमें अचानक से रात को पोन आया बस इतना बताया कि नीलम का है लेकिन बलराम मौसा जी ने पुलिस को बोला कि नीलम ने राकेश भाहिया का नाम दिया है लेकिन राकेश भाहिया का तो उन्हों ने छोड़ दिये हम मिले थे अभी उनसे हमसे तो कुछ उल्टाई कहने लगे तेरे बाबा जूट बोल रहे हैं समझा ये नीलम को क्यों अगभा करेंगे फिर ओती के लिए वो भी तुम लोगों से कॉलिज पढ़ रहे हो ना जरा दिमाग लगा हमको तो कुछ समझी नहीं आ रहा है बाबा और मौसा जी कही चले गए वो भी हमको बिना बता है अरे वो सच बोलेंगे नहीं और तेरी बहन भी तुझ पर गुस्सा उस्सा हो के घर चोड़के नहीं गई है माजरा कुछ और है चेतन तेरी बाबा खेल रहे है गेम आज हमारा नाम लिया है कल किसी और का नाम लेंगे हमें नहीं लगता कि हमारे बाबा कुछ गलत कर सकते लेकिन जब से ओ लोटे एकड़म कुम्सुम से रहने लगे कुछ तो ज़रूर हुआ है सर क्या केचड़ी पगरी बल्राम जी क्या? अपने साडू भाई राजिंदर के साथ कहां गई थे आप काम था? जैसा काम? अपने काम से गया था जी वो कुछ नी जी काम था हाँ तुबहले न, क्या नी जी काम था? बल्राम का था मैं तो बस साथ कया था ऐसे गोलगोल बात करने से टो हम पीछ कउपा रहे है मैं श Memorial चोड़ना चाहता हूँ इसने इलाबाद गया था नए काम की तलाश में राजिंदर को साथ ले के अब इसमें अब इसा भी कुछ नीजी नहीं है पहले ही बता दे ते काम मिला नहीं फिर जाना है पर आप जा क्यो रहे हैं शेरगन छोड़ कर मेरा दम गुटता है बेटी की याद सता थी आप लोग को अंदाजा भी है कि एक बाप पे क्या बीती जब उसकी गुमशदर बेटी की खबर तक नहीं मिलती आप लोगों ने तो आज तक कुछ किया नहीं वो एक कॉलेज के सेकरिटी गाट का नाम दिया था उसको तक नहीं पकल पाए हरी शंकर गुपता क्या किया है उसने आप जानते हैं कुछ जानता तो अभी तक चुप रहता ससच बोले बलवराम जी क्या नीलम ने वाकई में आपको फोन किया था जिस नंबर से फोन आया था वो नंबर बे दिया क्या आप लोगों ने कुछ किया आप लोग तो वो फोन के रिकार्ट से आदमी का पता कर सकते हैं ना तो फिर इस नंबर का रिकार्ट क्यूं निकल वा रहे हैं? कल आने के से भागना है, वक्त लगता है इन चिज़ों में, टाइम तो बहुत लगता है सहाब आपको ग्यारा महीन हो गए मेरी बेटी को गायब हो यह जच है पर आज, आपको जूड बोलने हम से आपके सारे सवालों के जवाब दिये मैंने, मेरे एक सवाल का सही जवाब नहीं दे रहे हैं आप लोग रहने दीजी साब, रहने दीजी, मेरी बेटी है, मैं कुछ डोलूँगा आपने हमारे लिए मेरी बेटी के लिए कुछ नहीं की आपी भरोसा नहीं रासा हमें माफ कर दीजी हम चलते कर दो कर दो दो